हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, घर पे होंगे और सेफ होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम पॉलिटेक्निक डिप्लोमा के लिए Best Branch के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। कहीं ना कहीं सभी बच्चों के माइंड में ये डाउट होता है, जो अलग-अलग लोगों से बात करते हैं तो वो अलग-अलग Branch के बारे में सजेस्ट करते हैं। तो आज के इस वीडियो में जो बेस्ट ब्रांचेज हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन उसमें भी सबसे बेस्ट हम किसी भी Branch को नहीं कह सकते हैं। सबकी अपनी अपनी उपयोगिता है। क्या उपयोगिता है, किस Branch में क्या खास बात है, किस Branch के क्या फ़ायदे हैं, किस Branch के क्या नुकसान हैं, वो सारी की सारी बातें इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, खूब ध्यान से सुनिएगा। ये जो निष्कर्ष हम आपके सामने रखने वाले हैं, ये मेरा एक्सपीरियंस तो इसमें है ही, साथ ही साथ वे स्टूडेंट जो पॉलिटेक्निक कर चुके हैं, जिनको हमने पढ़ाया है, जो जॉब कर रहे हैं, या जो पॉलिटेक्निक के फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं, उन सभी बच्चों से बात की है मैंने। उसके बाद तब इस हम स्टेट पर पहुंचे हैं कि आपको कंप्लीट नॉलेज दे सकें। तो आइए डियर स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करते हैं। पहली चीज़ तो ये है कि वीडियो को खूब ध्यान से लास्ट तक सुनोगे तब वास्तविकता को आप समझ पाओगे, नहीं तो आप केवल इतना जान के चले जाओगे कि ये ये Branch अच्छी है। अब हर Branch में कुछ अच्छाई भी है और कुछ कमी भी है, क्या है वो सारी की सारी बातें इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो आइए डिस्कस करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, अगर हम टॉप Branch की बात करें तो टॉप Branch में मेनली निकल करके आती हैं चार ब्रांचें। ध्यान सुनिएगा, नंबर पहला सिविल। अब नंबर पहले का मतलब ये है कि पहले नंबर पे नहीं है ये, बस रैंडमली हमने पहले सिविल लिख दिया, सिविल है बच्चों। उसके बाद हम लिख सकते हैं इलेक्ट्रिकल। कौन सा बच्चों? इलेक्ट्रिकल। समझते चलना आराम से, इलेक्ट्रिकल। ध्यान समझना बच्चों, इलेक्ट्रिकल कह रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं कह रहे हैं। दो ब्रांचें होती हैं, इलेक्ट्रिकल होती है और इलेक्ट्रॉनिक्स होती है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स की उतनी डिमांड नहीं है, जबकि इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिकल की डिमांड ज़्यादा है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रिकल में डिफरेंस क्या है वो भी हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, बिल्कुल आप टेंशन मत लीजिएगा। उसके बाद अगली Branch जो है बच्चों जिसकी डिमांड है वो है बच्चों मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ठीक है। मैकेनिकल Branch है, इसकी भी डिमांड ज़्यादा है। अब इसके साथ साथ मॉडर्न टाइम में, प्रेजेंट टाइम में अगर फ्यूचर को देखा जाए तो IT sector जो है, या आप कह सकते हैं सीएस, इसको हम कंप्यूटर साइंस कहते हैं, इसकी भी डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है। क्योंकि आप लोग देख रहे होंगे इस लॉकडाउन की कंडीशन में तो ये कंफर्म हो गया कि आने वाला जो युग है वो कंप्यूटर का युग है। जिसको मोबाइल चलानी नहीं भी आती थी, अगर वो किसी कॉलेज में टीचर थे तो उनको भी मोबाइल लेना पड़ा, उनको भी ऑनलाइन टीचिंग करनी पड़ रही है। तो डियर स्टूडेंट्स, आगे वाले फ्यूचर की अगर हम बात करें तो IT sector में जॉब्स बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इसलिए अभी तक हम जब डिस्कस करते थे तो मेनली इन तीन Branch के बारे में डिस्कस करते थे, लेकिन अगर आप फ्यूचर को लेकर के चलते हैं कि आपको फ्यूचर में ज़्यादा किसकी डिमांड होने वाली है, तो कंप्यूटर साइंस एक ऐसी ब्रांचेस की डिमांड बहुत ज़्यादा आगे चल के बढ़ने वाली है। यहाँ तक कि गवर्नमेंट सेक्टर में भी जॉब यहाँ से निकलेगी, क्योंकि हर प्राइमरी स्कूल में, हर जूनियर स्कूल में यह बात हो रही है कि वहाँ पर कम से कम नई शिक्षा नीति आप लोगों ने सुना होगा, उसमें बच्चों को, छोटे बच्चों को ही कंप्यूटर साइंस का नॉलेज दिया जाएगा। तो उसके लिए टीचर रखे जाएंगे, कौन रखे जाएंगे, जो डिप्लोमा किए होंगे या जिनके पास कंप्यूटर साइंस की डिग्री होगी। सो वहाँ पर भी इसकी डिमांड आगे चल के बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। तो आइए हम लोग डिस्कस करते हैं इन चार, देखो बच्चों जो यहाँ पर हम बात करेंगे ना, जो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे इन फोर ब्रांच से ही कंपेयर करेंगे। जैसे अभी हम आपसे बोलेंगे कि किस ब्रांच में कितना जॉब पाने के चांसेस हैं, तो आप ध्यान रखिएगा वो ऑल ओवर इंडिया या ऑल ओवर यूपी हम बात नहीं कर रहे हैं। यह जो चार ब्रांच आपके सामने लिखी है, इन्हीं चार ब्रांच में हम कंपेयर करेंगे कि इसमें गवर्नमेंट जॉब पाने कितने चांस हैं, इसमें कितने हैं, इसमें कितने हैं, इसमें कितने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं कि इसमें वर्क क्या करना होता है। वर्क देखो डियर स्टूडेंट्स, होता क्या है कि पहले तो आदमी बेस्ट सोचता है, लेकिन कुछ टाइम के बाद जब उसको जॉब मिल जाती है तो प्रत्येक व्यक्ति ये चाहता है कि हमारी जो जॉब हो उसमें हमें रिस्पेक्ट मिले, साथ ही साथ मुझे आराम मिले। क्योंकि देखो अभी आप यंग एज के हैं, कुछ भी करने के लिए आपके अंदर जुनून है, लेकिन जब एक बार आप जॉब पाएंगे तो आप की सैलरी उतनी है, आपके फ्रेंड की सैलरी उतनी है, आप देखोगे कि वो उतनी सैलरी आराम से पा रहा है और आपको उसके लिए मेहनत कर रही करनी पड़ रही है ज़्यादा, तब भी प्रॉब्लम होगी। मीन्स हमें ऐसी फील्ड को चूज़ करना है जहां पर हमें पैसा भी मिले और साथ ही साथ हमें उसमें आराम भी रहे, बहुत ज़्यादा वर्क ना करना पड़े। अब डिपेंड इस बात पे करता है कि आपका इंटरेस्ट किधर है। जिस काम को करने में आपको मज़ा आएगा वो आपके लिए आसान हो जाएगा, जिस काम को करने में आपको मज़ा नहीं आएगा, जिसके बारे में आपको रुचि नहीं होगी, वो हम हमेशा आपके लिए एक बर्डन सा महसूस होने लगेगा। ठीक है, देखो बच्चों, आपको पता है कि जो सिविल इंजीनियरिंग होती है इसमें बच्चों फील्ड वर्क होता है। फील्ड वर्क जैसे पुल वगैरह बन रहा है, घर के कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, उसमें आप जाएंगे, उसकी देख रेख करेंगे, जो कुछ भी उसके बारे में होता है। कुल मिला के इसमें मैक्सिमम फील्ड वर्क होता है, कोई ऑफिशियल वर्क नहीं होता है, हमेशा आपको बाहर रहना होता है। बातें समझ में आ रही है? आइए यहीं पर एक बात और डिस्कस कर लेते हैं साथ ही साथ कि गवर्नमेंट जॉब की कितने चांसेस होते हैं और प्राइवेट, ठीक है, प्राइवेट जॉब जो होती हैं उनके कितने चांसेस होते हैं। इतने कॉलम पर हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और आईटी सेक्टर में कंप्यूटर साइंस में वर्क क्या करना पड़ेगा, गवर्नमेंट जॉब पाने के चांसेस किसमें ज़्यादा हैं किसमें कम है, बस इतना ध्यान रखिएगा बच्चों। यहाँ पर हम इन्हीं फोर ब्रांच के बारे में ही डिस्कस कर रहे हैं। इसमें गवर्नमेंट जॉब पाने की चांसेस अगर फिफ्टी परसेंट तो इसमें कितना होगा, मतलब हम बाहर की जॉब से नहीं, मतलब हम उन्हीं के बीच में कंपेरिजन कर रहे हैं जो पॉलिटेक्निक की हैं। जैसे मान लीजिए आप पॉलिटेक्निक किए हैं, कोई एमएससी बीएड किया है, तो उससे आपकी तुलना नहीं की जा सकती ना कि उसको गवर्नमेंट जॉब पाने कितने चांसेस हैं। आप अपने फील्ड में ही कंपेयर करेंगे कि आपका अगर कोई दोस्त मैकेनिकल से डिप्लोमा लिया है और आप जो है सिविल इंजीनियरिंग किए हैं, सिविल से डिप्लोमा लिए हैं, तो आपके गवर्नमेंट जॉब पाने के कितने चांसेस हैं और उसके गवर्नमेंट जॉब पाने के कितने चांसेस हैं, ये यहाँ पर हम लोग कंपैरिजन कर रहे हैं। बातें समझ में आ रही है ना? चलिए देखो स्टूडेंट्स, इसमें फील्ड वर्क होता है और जो सिविल इंजीनियरिंग है इसमें बच्चों सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट जॉब पाने के चांस होते हैं, लगभग अप्रॉक्सीमेटली सेवेंटी परसेंट मैं कह सकता हूँ, थर्टी परसेंट प्राइवेट जॉब होता है। कहने का मतलब ये है कि अगर कोई गवर्नमेंट जॉब आएगी तो सिविल इंजीनियरिंग की सीट जो है, सिविल डिप्लोमा करने वाले बच्चों की सीट उसमें सबसे ज़्यादा होती है। जबकि इलेक्ट्रिकल की बात करें, इसमें काम कैसा होता है बच्चों? इलेक्ट्रिकल में आपको पता है कि उसमें आपको कंपनी वगैरह में काम करना पड़ेगा, ठीक है, कंपनीज होती हैं वहाँ पर आप जाएंगे। इलेक्ट्रिकल में क्या होता है, जितने भी लाइट वाले इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं बड़े-बड़े, जहाँ पे डायरेक्ट सप्लाई वगैरह दी जाती है, मतलब बड़ी जो सप्लाई होती है वो इलेक्ट्रिकल के अंदर आती है। जो छोटे-छोटे इंस्ट्रूमेंट्स बनाए जाते हैं, जैसे चार्जर हो गया, मोबाइल फ़ोन हो गया, छोटे-छोटे इंस्ट्रूमेंट जो बनते हैं उसमें इलेक्ट्रॉनिक्स वाले काम करते हैं, ये इलेक्ट्रिकल का काम होता है। तो इसमें भी आपको कंपनी के अंदर ही काम करना होता है। और इलेक्ट्रिकल की ये खास बात है कि इसमें फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस हो जाता है बच्चों गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब की। कितना चांस होता है? फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, ठीक है। आगे बात करते हैं मैकेनिकल की, तो इसमें बच्चों फैक्ट्रीज होंगी बड़ी-बड़ी, जिसमें इंजन बनता है या कोई भी बड़ी-बड़ी मशीनरीज बनती हैं, उसमें आपको यहाँ पर काम करना होता है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में। और इसमें बच्चों गवर्नमेंट जॉब पाने के चांसेस अगर देखें तो थर्टी परसेंट है और सेवेंटी परसेंट इसमें प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा है मैकेनिकल के लिए, ठीक है। आगे बात करते हैं IT sector की। इसकी बच्चों खास बात यह है कि इसमें आपको ऑफिशियल वर्क करना होता है। सबसे प्लस पॉइंट ये है कि पॉलिटेक्निक डिप्लोमा अगर कोई बच्चा किया है तो वह किसी भी ट्रेड से किया है, किसी भी ट्रेड में उसको ऑफिशियल वर्क करने के लिए नहीं मिलता है। लेकिन कंप्यूटर साइंस एक ऐसा ट्रेड है जहां पर आपको ऑफिशियल वर्क करना पड़ेगा, आपको फील्ड वर्क नहीं करना पड़ेगा, हार्ड वर्क नहीं करना पड़ेगा, इसकी खास बात होती है। इसमें बच्चों गवर्नमेंट जॉब पाने के चांसेस तो अभी बहुत ना के बराबर हैं, दस परसेंट आप कह सकते हैं, बाकी नाइन्टी परसेंट इसमें जो है प्राइवेट जॉब्स ही है। लेकिन IT sector में पैसा बहुत ज़्यादा है, स्टार्टिंग में थोड़ी सी मेहनत भले करनी पड़ती है। हाँ, एक बात बोलना चाहेंगे, कई सारे बच्चे बच्चों ऐसे होते हैं जो ये सोचते हैं कि हम पॉलिटेक्निक डिप्लोमा लेंगे फिर उसी के बाद हम बीटेक करेंगे। जैसे कई सारे बच्चे हमारे क्लास टेंथ से फॉर्म भरे हैं, वो ये सोचते हैं, और अच्छी बात भी है कि क्लास टेंथ के बाद जब तक हम इलेवंथ और ट्वेल्थ करेंगे तो तीन साल में मेरा क्या होगा, पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा कंप्लीट हो जाएगा, then हमारा बीटेक सेकेंड ईयर में एडमिशन हो जाएगा। तो अगर आप ये सोचें कि आपको बीटेक आगे चल के एमटेक वगैरह करना है तो आपके लिए बेस्ट होगा कंप्यूटर साइंस। अगर आप बीटेक करना चाहते हैं, डिप्लोमा लेने के बाद अगर आप बीटेक करना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट होगा कि आप कंप्यूटर साइंस को चूज़ करिए। और क्या प्लस पॉइंट है इसमें, जो गर्ल्स हैं, जो लड़कियां हैं, उनके लिए बेस्ट है। लड़कियों के लिए बेस्ट क्यों है सर? क्योंकि और सारी चीज़ों में लड़कियां उतनी ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होती हैं, लेकिन IT sector में क्या होता है, ऑफिशियल वर्क होता है, तो वहाँ पर वो ज़्यादा कंफर्टेबल फील करती हैं। एज यूजुअल आपको समझ में भी आ रहा होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो हमने आपके साथ डिस्कशन किया सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल और कंप्यूटर साइंस के बारे में काफ़ी हद तक आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें कौन सा वर्क करना होता है, गवर्नमेंट जॉब की अपॉर्चुनिटीज किसमें कितनी ज़्यादा है। अब देखो, इसका मतलब आप कहीं ये मत समझ लेना कि आप सिविल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा ले लिए तो 70% चांस है कि आप गवर्नमेंट जॉब पा जाओगे, ऐसा नहीं। अपने जो फ्रेंड सर्किल में है, अगर जैसे अगर कोई इलेक्ट्रिकल किया है तो अगर उसके गवर्नमेंट जॉब पाने के 50% चांस हैं तो आपके गवर्नमेंट जॉब पाने के 70% चांस होंगे। बातें समझ में आ रही हैं आप लोगों को? जो आपका फ्रेंड है जो वो डिप्लोमा लिया है उसके बेसिस पे आप यहाँ पर बात कर पाएंगे कि वो कितनी अपॉर्चुनिटी उसकी है जॉब पाने की और कितनी अपॉर्चुनिटी आपकी है जॉब पाने की, वो कंपैरिजन यहाँ पर हो रहा है। मैंने आपको पहले से भी क्लियर कर दिया है। जैसे अगर आपका कोई फ्रेंड है वो मैकेनिकल से डिप्लोमा लिया है तो अगर उसके गवर्नमेंट जॉब पाने की 30% चांस है तो आपके गवर्नमेंट जॉब पाने की चांस जो है 70% हो जाएगी अगर आपने सिविल से किया है तो। मीन्स एक लाइन में अगर हम बोले तो जब कोई भी गवर्नमेंट जॉब आती है तो उसमें सिविल की सीट 70% है तो उसकी 50 होगी, इसकी 30 होगी, इसकी ना के बराबर होती है। ये मतलब यहाँ पर निकल करके आ रहा है। तो ये आपके सामने जो ट्रेड लिखे हुए हैं, आपके सामने जो ब्रांच लिखी हुई, यही Best Branch है। लेकिन इसके अतिरिक्त भी अगर आपके घर में कोई किसी फील्ड में है, उसके बारे में आपको ज़्यादा नॉलेज है, आपको उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट आता है, तो आपको वही ट्रेड वही ब्रांच आपको चूज़ करना चाहिए। बातें समझ में आ रही हैं? तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हाँ ये खास बात ज़रूर है कि अगर किसी का, देखो हमारे कहने पर नहीं, हमने क्या किया है, एक प्रॉस्पेक्टस दे करके एक सिंपल सा नॉलेज आपको देने का प्रयास किया है। आशा करते हैं कि वो नॉलेज आपको काफ़ी हद तक समझ में आ गया होगा। बातें समझ में आ रही हैं? अब आप अपने माइंड का यूज़ करते हुए अपनी ब्रांच खुद से डिसाइड करेंगे और किसी प्रकार के हमारे सजेशन की ज़रूरत होगी तो आप कमेंट सेक्शन में बोलेंगे तो हम आपको ज़रूर से ज़रूर सजेस्ट करेंगे। तो आशा करते हैं बच्चों इस वीडियो में जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दिया है वो सारी की सारी आपको समझ में आई होंगी, कहीं आपको कोई डाउट नहीं होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए शानदार रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते ज़रूर रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।